Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर नंबर फोर, जिसके अंदर हम लोग पढ़ रहे थे drug acting on central nervous system, ठीक है ना। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं anti anxiety. एंजाइटी पता ही है क्या होती है? एंजाइटी, एंजाइटी का अगर बेसिक सा हिंदी इंग्लिश मीनिंग या हिंदी मीनिंग इंग्लिश में तो है ही है। एंजाइटी का मतलब होता है एक तरह से चिंता, जो हम लोग चिंता करते हैं, है ना। चिंता और चिता में बिंदु का अंतर होता है ना, चिंता और चिता, इसलिए कहा जाता है कि चिंता ना करें अदरवाइज चिता में बदल जाओगे, तो यह हकीकत है, ठीक है। तो आप समझते हैं कैसे। तो देखो एंजाइटी, एंजाइटी को अगर साइंटिफिकली समझे, हम लोग अपना मेडिकल टर्म में समझे तो क्या कह रहा है anxiety, it is an emotional state. एक इमोशनल स्टेट होती है, जब चिंता करते हैं तो इमोशंस होते हैं हमारे पास। अनप्लीजेंट इन नेचर, अनप्लीजेंट अजीब सा लगता है, एक होता है ना खुशी वाला इमोशन, अच्छा चिंता होती है डर सा, मतलब जब चिंता हो रही होती है तो अजीब सा अंदर से घबराहट, बहुत सारी बेचैनी सी होती है। अनप्लीजेंट, अनप्लीजेंट मतलब जो अच्छा ना लगे। एसोसिएटेड विद अनईजीनेस, अनईजीनेस बेचैनी है, ठीक है ना। डिस्कम्फर्ट, उठ रहे हैं चल रहे हैं लेकिन चैन नहीं पड़ रहा, डिस्कम्फर्ट है। कंसर्न है, किसी के बारे में सोच रहे हैं, डर है अबाउट सम डिफाइंड, किसके बारे में, अनईजीनेस है, कंसर्न है, किसी के बारे में सोच रहे हैं लगातार, डर है, किसी डिफाइंड और अनडिफाइंड फ्यूचर थ्रेट। या तो हमको पता होता है यार कुछ ऐसा होने वाला है, या कई बार ऐसा होता है कि यार पता नहीं अब क्या होगा, है ना। हमको ये तो पता होता है, जैसे मान लो सपोज आपका बच्चा बाहर है या कोई आपका खास इंसान बाहर है, वो घर पे टाइम पे नहीं आया तो डिफाइंड हो गया, ठीक है ना। और हम लोग पेपर देके आ गए, अब अनडिफाइंड है, क्या होगा यार आगे, है ना। तो डिफाइंड और अनडिफाइंड फ्यूचर, एक डिफाइंड और अनडिफाइंड फ्यूचर होता है जिसको लेकर के हम लोग क्या है, परेशान है, डर, थ्रेट है ये बहुत बड़ा। इसमें होता क्या है, सोमेटिक सिम्टम्स लाइक एनोरेक्सिया, ठीक है, ये तो एक बात हो गई। अब उसके बाद कुछ और सिम्टम्स कई बार, ये तो होगी नॉर्मल, लेकिन ये कई बार क्या कुछ क्षणों के लिए होती है, लेकिन जब यही बहुत लंबे समय तक रहता है तो बन जाता है एक एंजाइटी बीमारी बन जाती है एक तरह से, ठीक है ना। होता क्या है इसमें, somatic symptoms like anorexia. Anorexia होता है खाने पीने का जो डिसऑर्डर होता है ना, आप खाएंगे पिएंगे कम, ठीक है ना, सोच बहुत ज्यादा, मतलब एक तरह से खाने पीने का डिसऑर्डर हो जाता है, आप बहुत कम खाते पीते हैं, ठीक है। ब्रीथलेसनेस, ऐसा लगता है कि सांस नहीं आ रही है, ठीक है। पल्पिटेशन, घबराहट होगी, और पार या हम इसको कह रहे हैं पास्थेसिस एटसेट्रा, ठीक है ना। तो क्या क्या हो गया हमारे पास यहाँ पर, एनोरेक्सिया हो गया जो कि सोमेटिक सिम्टम में आ गया हमारे पास, और क्या आ गया, ब्रीथलेसनेस आ गया, पल्पिटेशन आ गया, और पारस्थेसियासिस। क्या होता है ये पारस्थेसियासिस? पारस्थेसियासिस होता है जब आपके बॉडी में अजीब सा सेंसेशन होने लगते हैं, ऐसा लगता है कहीं पे कोई चीज चुभ रही है, टिंगलिंग, झंझनाहट टाइप की चीजें होने लगती हैं, that is called पारस्थेसियासिस, ठीक है ना। ऑफन, अक्सर, ये सब चीजें होती हैं अक्सर, हमेशा नहीं। Some degree of anxiety is part of normal life, थोड़ी बहुत चिंता तो एक रोजमर्रा की जिंदगी में है। ट्रीटमेंट इज नीडेड, ट्रीटमेंट चाहिए होती है जब इट इज डिसप्रोपोर्शनेट, थोड़ा बहुत तो ठीक है लेकिन डिसप्रोपोर्शनेट हो गया, अब चिंता बहुत ज्यादा हो गई है, to the situation and excessive, और बहुत ज्यादा बढ़ गई है, अब उसकी वजह से आपकी तबीयत खराब होने लगेगी, ठीक है ना। तो ये इसकी एंजाइटी आ जाएगा, तो इसी का उल्टा क्या हो जाएगा, इन्हीं सबको रोकने वाले जो ड्रग्स हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी एंजाइटी। तो क्लासिफिकेशन की बात कर लें फटाफट। तो क्लासिफिकेशन क्या है हमारे पास, जिसके अंदर अगेन बेंजोडाइजेपिन, अच्छा बेंजोडाइजेपिन कई सारी चीजों में काम आ रहा है, है ना, तो कहीं ना कहीं इसकी जो pharmacology रहेगी लगभग सेम सी रहती है। एक बार याद कर ली बेंजोडाइजेपिन की तो हर जगह लिख सकते हो। एजोपायरोन्स, सेडेटिव एंटीहिस्टामिनिक, ठीक है ना, ऐसे एंटीहिस्टामिनिक जो सेडेटिव है, और बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर यानी कि प्रोप्रानोलोल, ठीक है ना। तो बीटा एड्रेनर्जिक, एड्रेनर्जिक ब्लॉकर अगर उसकी प्रॉपर्टीज आते हैं तो वो भी यहां पर लिख सकते हो, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हमें थोड़ा दिमाग में रखना है, बाद बाकी चीजें ओके है। फार्माकोलॉजिकल एक्शन की बात करें तो देखो बड़ा सिंपल है, एंजियोलाइटिक है, चिंता को कम करेंगे। सेडेटिव एंड हिप्नोटिक्स है, ये हम पढ़ चुके हैं, क्या होते हैं सेडेटिव, जो शांत करते हैं, हिप्नोटिक जो नींद लेके आते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्या अपने पास, एंटीरोगेट एमनेसिया है, एंटी कन्वर्जेंट है, और मसल, मसल लिखा हुआ है, मसल रिलैक्सेंट, ठीक है ना। तो इसका यहां पर क्या है, आ, क्या कहते हैं, फार्माकोलॉजिकल एक्शन काफी इजी इजी है इसके। तो एंजियोलाइटिक हो गया, सेडेटिव एंड हिप्नोटिक हो गया, एंटीरोगेट एमनेसिया हो गया, ठीक है ना, एक तरह का भुलक्कड़पन है, चीजें हम भूल जाते हैं, मेमोरी लॉस होती है, एंटी कन्वर्जेंट की तरह बिहेव करते हैं ये, और मसल रिलैक्सेंट की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। अब डोज, जैसे कि मैं हमेशा बोलता आया हूं, जो डोज है अपने पास वो क्या है, अपने मनपसंद की कोई भी तीन चार डोज तुम लोग याद रख लोगे, ठीक है। और कुछ खास खास जैसे कि अपनी अल्प्राजोलम है, लोराजीपाम है, डाइजीपाम है, ठीक है। तो तीन चार जो है अपनी अपनी हाइड्रोक्सी जीन है। तो इनका डेली डोज कितना कितना हम लोग ले रहे हैं। अच्छा, इनको मैं फिर बता रहा हूं करने का तरीका क्या रहेगा, याद कैसे करोगे, जैसे लिख लेना इसको, डाइजीपाम, लोराजीपाम, अल्प्राजोलम, हाइड्रोक्सी। अब इसमें ऐसे याद रखना इसको, जैसे डाइजी का कितना है, पांच से बीस एम जी, लोराजीपाम का एक से छः, अल्प्रा का पॉइंट टू से वन, और हाइड्रोक्सी का है फिफ्टी से दो सौ। अब यहां पे तुम लोग क्या कर सकते हो, यहां पे लगभग क्या है सबका अलग अलग है, तो यहां पर जो लगभग पास पास वाले हैं जैसे कि लोराजीपाम इजी है, ठीक है ना, इनको एक साथ रखें और इन दोनों को जब लिखेंगे तो ये दो डोज एक साथ लिखें, ये दो डोज एक साथ लिखें। इससे क्या है, जैसे ऐसे मान लो डी का क्या है पांच और बीस, देन एच का क्या है पचास और दो सौ, तो पचास, पांच का पचास, बीस का दो सौ, ऐसे याद करने में थोड़ा सा क्या रहता है, आसानी हो जाती है। तो तीन या चार डोज अपनी जो मनपसंद की वो याद कर लेंगे, ठीक है। और एक जनरल डोज देख लेंगे, इसमें ऐसे लगभग वही है अपना पॉइंट फाइव या और वन के आसपास है सबका, तो वो एक जनरल डोज याद रखना ज्यादा जरूरी है, अगर भूल जाओ इनकेस तो वो याद रह जाती है। आगे आते हैं, इंडिकेशन, अब इंडिकेशन हमें पता ही है कब कब इसका इस्तेमाल होने वाला है। जब हमें एंजाइटी हो जाएगा, मस्कुलर डिसऑर्डर होता है, जब मसल स्पैस्म होते हैं, मसल स्पैस्म भी कई बार क्या चिंता की वजह से ना हमारा मांसपेशियां कई बार अकड़ती हैं, तो उसमें भी हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। एमनेसिया, जब भुलक्कड़पन आता है, चीजें भूलते हैं हम लोग, सीजर, दौरे वगैरह पड़ते हैं, स्लीप डिसऑर्डर जब होता है तब हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन, पेशेंट जो कि हाइपर सेंसिटिविटी है इन ड्रग्स को लेकर, जो हाइपर सेंसिटिव है, ठीक है, साइकोसिस है, दिमाग से लेकर कुछ प्रॉब्लम आ रही है, एक्यूट और नैरो एंगल ग्लाउकोमा है, तब हमको इसको यहाँ पर थोड़ा सा इस्तेमाल ना करें तो बेटर है। प्रेगनेंसी के टाइम पे ना करें तो बेटर है, ठीक है, category D. And labour due to the floppy infant syndrome, एक तरह का सिंड्रोम है बच्चे का, उस केस में इसका इस्तेमाल ना करें। लैक्टेटिंग वुमेन इसका इस्तेमाल ना करें, ठीक है। फ्लॉपी इन्फेंट सिंड्रोम क्या होता है, मैनिफेस्टेड बाय सकिंग डिफिकल्टी, जब बच्चे को सक करने में दिक्कत आती है उस केस में लिथार्जी, आलस आ रहा है, हाइपोटोनिया है इन द न्यूबॉर्न, तो इन सब केस में हमको इसका इस्तेमाल करने से बचना है। In the patient in coma और शॉक, जो कोमा और शॉक में है, if vital signs of patient in acute alcoholic intoxication, है ना, अल्कोहलिक का इंटॉक्सिकेशन हो चुका है, हो रखा है, तो उस केस में इसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो वही अगेन आगे हाइपर सेंसिटिविटी सब में लिख सकते हो, अगर कोई, कोई किसी दवा के लिए हाइपर सेंसिटिव है, वो दवा उसको रिएक्ट कर रही है। प्रेगनेंसी एक जनरल आता है, लैक्टेटिंग वुमेन एक जनरल टर्म में आ जाता है, ठीक है ना, कॉमा भी आ जाता है, ठीक है, और अल्कोहलिक इंटॉक्सिकेशन, ये सारे कहीं ना कहीं एक तरह से आ, भूल भी जाओ तो ये चार पॉइंट ऐसे हैं जो सब में लिख सकते हो, कॉमन है, ज्यादातर केस में ये दिक्कत करता है ये, ठीक है ना। तो ये अपने पास क्या आ गया, कॉन्ट्राइंडिकेशन। और ये अपना छोटा सा लेक्चर था, फटाफट क्या हो गया, खत्म हो गया, ठीक है ना। तो याद करने वहां पर बेसिक से चीजें, चिंता को लेकर सारी बातें थी। तो सिर्फ क्या करना है, चीजों को जब लिखना है तो कुछ ऐसा लिखना है सीक्वेंस में कि वो चीज तुम्हारे दिमाग में छपे, क्योंकि क्लासिफिकेशन बहुत सारी हो जाएंगी धीरे धीरे। जो ड्रग्स कॉमन होती जा रही है, जैसे डाइजेपाम, डाइजेपाम कॉमन हो गई है, या जो ड्रग प्रोप्रानोलोल बीटा ब्लॉकर वाला था वो कॉमन होती जा रही है, उसी टाइम पर उस ड्रग को पीछे जाकर के एक बारी रिवाइज जरूर कर लें। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। बात बाकी अपना ऐप है, अपना नंबर है, और तुम लोगों का खुद का रिवीजन है जो तुम्हारे काम में आने वाला है। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.